Hello everyone, this is Rajan here from Ikiniti Services आज के वीडियो में हम ये देखेंगे की कैसे अगर आपका यूटीब का चैनल है और वो चैनल पर आप एचाहते हैं कि आपका कोई प्लेइस्ट है वो प्लेइस्ट को आप अनलीस्ट करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि वो जो playlist है वो वही लोग देख पाएं जिनको आप link भीज़ेंगे playlist का तो ये करने के लिए सबसे पहले आपने playlist बेनाया होना चाहिए आपके चैनल में तो आपको कोई video अगर आपका है और वो video आपने किसी playlist में डाला है तो ये applicable है नहीं तो आपके लिए applicable नहीं है तो इसके लिए सबसे पहले आप YT Studio आप में चले जाएए YT Studio आप में जाने के बाद में आप यहाँ पे तीन dot पे click कर दीजिए जैसे आप यहाँ पे click करेंगे playlist करके option है उस पे click कर दीजिए यह click करने के बाद में नीचे एक playlist है wise in voice mobile app करके मैं यह चाहता हूँ कि यह जो playlist है वो उन्हीं लोगों को दिखे जिनको मैं link भेज रहा हूँ मैं बाकी लोगों को नहीं दिखाना चाहता हूँ यह playlist में जितने भी वीडियों से वो बाकी लोगों को नहीं दिखाना चाहता हूँ तो मैं यह playlist पे click करूँगा click करने के बाद में यहाँ पे एक pencil का icon है जिस पे आप click कर दीजे जैसी आप इस icon पे click करेंगे वो यहाँ पे दिखाएगा playlist privacy करके तो यहाँ पे click करके आप इसे unlisted कर दीजे और यहाँ पे save कर दीजे unlisted करके आप save कर दीजे जैसी आप save करेंगे इसे refresh करेंगे तो यहाँ पे जो icon था globe का वो change होके अभी दूसरा icon आ गया यह indicate यह करता है कि यह जो playlist है वो अभी unlisted हो गया है तो जो भी users है अगर वो बाहर से आपके channel पे आते हैं तो उसे यह playlist नहीं दिखेगा यह playlist उन्हीं को दिखेगा जिनको आप इस playlist का link भीजेंगे तो अगर आप social media marketing और digital marketing related ऐसे और भी interesting videos देखना चाहते हैं तो आप हमारे channel को subscribe करें और नीचे दिए गया bell icon को दबाएं जिससे future में जब भी हम नए video डालेंगे तो आपको notification आएगा Thank you